हुलो हुआ है आ Surate क्लेर कारेकटर क्या होते हैं कैसे वक करते हैं कौनसी स्कीन के लिए कौनसा इस प्रोबलम को कौन सा इसटाओ करेक्ट करता है काफी कुछ के मन में नुना लेकर क्लियर करने वा ले एक टो क्ररांकि किया हैं तो यह पी जब दिर्ट है क्लाक में बटिन को डूज कि IMPROVABLE ने घुन भ goo को ता चैनल को सब्सक्राइब कर ना बुले बैल बटन को जुरूर प्रैस कीज़ेगा ताकि नियो वीडियो की तरह वीडियो में जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी मुझे इंस्टा गाम पर फॉलो कर लिजेगा यहां पर मेरा इस्टा गाम आइड आपको मिल जाएगा तो चलते हैं वीडियो की अपके इस्केन पशुन छो होती है उसे करेक्ट करना नाम से ही पता लगता है चार टाइपमट करेक्टर बहुत जाधा फेर्ट पर लेड़ कलोर के फेर पिमपल अगर आपको ब्रीन कलोर करेक्टर यूज करना चाहिए आप चाहरे लाट कर सकते हो जब भी आपको आपको बहुत ज़दा फेयर इसकिन टोन है तो आपको ग्रीन कलर करेक्टर यूज़ करना चाहिए ग्रीन कलर आपके जो इसकिन कलर होगा यह उसके अकॉर्डिंग आपको आपके फेस को कलरेक्ट कर देगा आपका इसकिन इवन हो जाएगा आपका फेस का जो जो पार्ट रेड है या रेड फिंपल आपके फेस पे आ गए है तो आपको ग्रीन कलर करेक्टर का यूज़ करना चाहिए सेकिन आपका है औरेंज औरेंज कलर करेक्टर आपको अगर डाक सकत की प्रोब्लम बहुत ज़्यादा है अगर आपको एकनिक की निशान है उन्हें हाइट करने के लिए औरेंज कलर करेक्टर यूज़ तो आपका कॉम्प्लिक्शन फेस का फोड़ा सा जार्क है ड़सकी स्किन टोन है आप उसे एकदम इवन टोन बनाने के लिए आपके बेस को थोड़ा सा फेर टोन देने के लिए आप पूरी फेस पे भी यलो कलरेक्टर अप्लाई कीजिए उसके बाद आप अपना पाउंडिचन अप्लाई कीजिए आपका बेस बहुत अच्छा प्रियेट होगा आपको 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 बहुत अच्छा क्रियेट करके देते हैं अगर आप कलर करेक्टर नहीं करोगे तो आपका जो फेस मेकप थोड़ी देर में ही ब्लैक पड़ जाएगा तो देर में आपका काला पड़ जाएगा और आपका मेकप लॉंग लास्टिंग नहीं रहेगा अगर आप जब भी मेकप करते हो एक बार करेक्टर करके देखिए उसके बाद आप अपना मेकप देखिए बहुत अच्छा मेकप होगा यह सो गाइस आपकी मेकप देख लोग देख लिजे मैंने किस तरीके से प्रेट किया है क्लींजिंग करने के बाद टोनर के लिए मैं ले रहे हूं टाबर का रोज बाटर में अपने पूरे फेस पे से स्प्रे कर लूंगी और इसे ड्राय होने दूंगी उसके बाद मैं अपलाय कर रहे हूं इसके बाद मैं अपलाय कर रहे हूं अपने पूरे फेस पेस से मिनट के लिए वर्क करने के छोड़ दूंगी मैंने ओफ केमरा अपनी आइब्रोज फिल कर ली थी मैंने आइब्रोज इस तरीके से फिल के जाती है मेविलीन के जैल लाइनर पे इस पर शॉर्ट वीडियो में मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा तो डीटेल वीडियो में इस मेरा फेस आपको औरेंजिस लग रहा होगा बट ऐसा कुछ नहीं है फांडिशन लगाने के बाद ये इकवल हो जाएगा एक ब्लेंडिंग ब्रश की हल्प से मैं से एचे से डबिंग मोशन में ब्लैंड कर लूगी रगणना नहीं है आपको फेस पर बस राउंड राउंड बस डेप करना आपको सकी अंदर उसके बाद मेरा ड्रेस चेंज कर लिया था सो इसके बाद मेरा फांडिशन अप्लाय कर रहे हैं फांडिशन के लिए मैं ले रही हूँ मेबिलीन जैल परेंडिशन और मेरा जो शेड है वह थी तैन प्योर बीच काई आपकी अपकी ब्रु से में अच्छे से लंगी पहले पूरे फेस चाहिए पाइट कर लोंगी और एसके बाद cuandoो डेबिक मोशन में ब्लेंड कर लोंगी आप देख सकतै आपके बाद यह उसके बाद highlight cig निक कर रहे हो highlighting concealer के लिए मैं ले रहे हूं Insight का HD Pro concealer इसके रहे ही हैं जो मेक अब ब्रोड़क्स अब बंडबन होते हैं सब भी अफोडेबल होते हैं budget friendly होते हैं बज़स्त मैं जातर inside ही पसंद करते हूं क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है, इनका वर्ट पी बहुत अच्छा होता है तो गईस मैं अपनी अंडर आई एरिया पे और आई बेस के लिए पी मैं से ही क्रीट कि रहूंगी माउथ के अराउंड, हाइलाइटिंग कंसीलिंग जहां जहां पाट पे की जाती ही मैं वहाँ से अपलाए कर लोंगी इसके बाद में अच्छे से ब्लेंड कर लोंगी आप देख सकते हो में से ब्लेंड करना पहुत ज़रूरी है तो इसके बाद में ब्लेंड कर रही हो आप देख सकते हो और अपनी चिन को भी कॉंटार करोंगी तो गैस आपको चिन का जो कॉंटॉर किया जाता वो नीचे की तरफ ब्लेंडिंग की जाती है तो गैस उसके बाद मैं ब्लश अपलाय कर रही हूँ एपल अपड़ जिक्स पे मार्च की ब्लश पैलेट पैसे मैं पीछ कलर पिक कर रही हूँ अब मैं सेपरेट वीडियो बनाया है आपको मेरे चैनल पर मिल जायागा तो जो नेक्स वीडियो होगा वो आई मेकप पे ही होगा इसी आई मेकप पे अब जरूर देख लीजिगा अब मैं लिप्स अपलाय कर रही हूँ मैट लुक की 37 डीप मारून इसका शेड़ है बहुत अच्छा शेड है काईज अब आपने मेकप को सैट करने के लिए मैंने मेकप फिक्सर यूज किया था स्यूस ब्यूटी सो गाइज मैं वो क्लिप डि सब्सक्राइब करना भूलें वीडियो को लाइक शेर सब्सक्राइब करना भूलें मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाई